भारत में जो आशा हैं, लोगों में जो आत्मविस्वास हैं, नए भारत के निर्मार के लिए जो इच्छा शक्ती हैं, वो आपके लिए भी अनेग संभावनाओं के द्वार खोल रही हैं। आप खुद देखिए, आज भारत जी ट्वेंटी देशों के समू में फास्टेस ग्रोइंग एकॉनोमी है। स्मार्ट फोन डेटा कन्यूमर के मामले में भारत पहले नमबर के है। इंटरनेट यूजर्स की संख्या को देखें, तो भारत दुनिया में दूसरे नमबर पर है। ग्लोबल रिटेल इंडेक्स में भी भारत दुनिया में दूसरे नमबर पर है। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टीम भारत में हैं। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा कंजूमर मार्केट भारत में हैं। ऐसी कई चीजे मैं आपके सामने रख सकता हूं गिना सकता हूं। कोरोना जैसी वैस्विक महमारी में हम सबने और दुनिया ने भारत का सामर्थ देखा है। सदी की इस सबसे बड़ी आपदा में ग्लोबल सप्लाई चेंज में इतना बड़ा डिस्रप्शन हुआ। फिर युद्ध ने भी इस संक्रट को और बढ़ा दिया। इन सब के बीच भी भारत आज ग्रोथ के एक बड़े केंद्र के रुप में उभर रहा है। पिछले साल भारत में अब तक का सबसे जादा रेकॉर्ड एफडी आई आया। आज दुनिया ये महसूस कर रही है कि इंडिया मिन्स बिजनेस। और ये केवल अकेले सरकार के प्रयासों के कारण संबहु नहीं हुआ है। इसमें ISB जैसे बिजनेस स्कूर्स का यहां से निकलने वाले प्रोफेशनल्स का देश के युवा का भी बहुत बड़ा योगदान है। चाहे स्टार्ट लप्स हो या ट्रेडिशनल बिजनेस हो चाहे मैनुफेक्टरी हो या सर्विस सेक्टर हो हमारे युवा ये साबित कर रहे हैं कि वो दुनिया को लीड कर सकते हैं। मैं सही बता रहा हूँ ना आपको भरोसा है कि नहीं अपने आप पर मुझे आप पर भरोसा है आपको अपने आप पर है। साथियों इसलिए आज दुनिया भारत को भारत के युवाओं को और भारत के प्रोडस को एक नए सम्मान और नए बरोसे के साथ देख रही है।